यह देखिए यह तवा गरम हो गया है और इसमें अब हम डाल देते हैं थोड़ा सा जीरा क्योंकि जीरे को अब भून के राइता बनाएंगे ना तो यह बहुत ही बड़ी आप लगता है तो आप थोड़ा सा जीरा जो है डाल दीजिए गैस का फ्लेम मैंने मीडियम कर ले लिय आप प्ले लें लिजिए कोई आप लेली जी लिए कॉटन का और इसमें भूड़ी सींग डाल दी है और हींग डालने के बाद क्या करीई कि आप इसको इस तरीके से फोल्ड कर Le졌 और जो हम जीरा भून रहे है ना उसके उपर इस तरीके से इसको हथा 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 इसको भून इसको आपको जो है बहुत ज्यादा तेज गैस नहीं करना है नहीं तो क्या होगा कि जीरा है वो जल जाएगा और जो हमारी हींग है क्योंकि हीम को चुटकी बरी लेनी है तो इस तरीके से जब आप भूनेंगे ना तो हींग भी बड़ी ऐसे भून जाती है तो कलर चेंज हो हो नहीं कि लिए ने στο ने इसले एक की जो मेरा जो है जीर हम अगिए और हींग डाली तो बहुत ही इसको अच्छा अगा प्व॑ुडर के से इस ततरीके से को रक ना है यह दही फेट के रखिया और इसमें पहले चैनिक से म mistake 96 अर धनिया और देखिये कि यह मैंने थोड़ी सी भूंदी जो है थोड़ी सा पानी में रखती थी इसको भी आप डाल दीजिए कि यह भी हम डाल देते हैं हम इसको मिक्स कर लेते हैं रायते को यह देखे कितना बढ़िया जो है हमारा हलवाई स्टाइल बूंदी का रायता तैयार हो गया और कितना गाड़ा बना है बस आप जब भी बनाएए तो थोड़ा सा इसको फेट लीजे दही को तो उससे क्या होगा पहती बढ़िया बनेगा यह देखे कितना अच्छा लग रहा है देखे यह हमारा बूंदी का रायता हलवाई स्टाइल रायता एक दम रेड़ी है